अब सबसे पहले हम मीनिंग देख लेते हैं कि टेरोरिजम का मतलब क्या होता है अब जो हमरे पर लिखा हुआ है अब इसमें आ जाता है कि जब कोई बन्दा या कोई परसन या ग्रूप आफ परसन कहले कि वो यूज आफ फोरस करते हैं या थरेट करते हैं कि हम रखोरस का या वाइलेंस का इस्तेमाल करेंगे और उसके ज़रीए वो एक ससाइटी में एक पबलिक में एक सैंस आफ फ suisर क्रियेट कर देते हैं और इन सिक्योरिटी क्रियेट कर देते हैं अच्छा तो उनका मकसद क्या होता है इसके पीछे कि वो मजबूर करना चाहते हैं कंपेल करना चाहते हैं गौर्नमेंट को उन्हें गौर्नमेंट को धंकाना चाहते हैं खौफ दिलाना चाहते हैं सोसाइटी को गौर्नमेंट को तो کیا ہوتا ہے نیت ان کی یہ ہوتی ہے تو اس کے پیچھے مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک کسی بھی قسم کا political, religious یا ideological جو ان کا specific goal ہوتا ہے اس کو attain کرنے کے لیے یہ سب کرتے ہیں اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی person یا group of person کسی بھی قسم کا سیاسی, مذہبی یا نظیریاتی اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے whylence کا استعمال کریں या उसकी धंकी दें और उसके जरीए वो एक खौफ की फिजा पैदा कर दें किसी भी सुसाइटी में और गौर्नमेट को धंकाएं और उन्हें मजबूर करें कि हमारा ये जो मकसद है इसको पूरा करो तो ये सब ये हम कह सकते हैं कि ये टेररिजम की एक डेफिनिशन है अब आ जाते हैं कि टेररिजम अंडर सेक्शन 6 एंटी टेररिस्ट एक्ट 1997 इसमें क्या है ठीक है अब इसमें हमारे पास आ जाता है कि टेररिजम मीन्स दे यूज और थ्रेट आफ एक्शन अब एक्शन आगे दिये गए हैं तो अब वो क्या होता है कि टेररिजम का मतलब हमें ये सेक्शन 6 में बताया गया हम इसको मुफ्तिसर करके पढ़ते हैं ठीक है अब जो यूज और यूज इस्तमाल करते हैं या थ्रेट करते हैं कि हम ये ये एक्शन करेंगे तो वो क्यों करते हैं कि कोई भी किसी को मजबूर करने के लिए या उन्हें धंकाने के लिए या सेंस आफ इन सिक्योरिटी किसी सुसाइटी में पैदा करने के लिए ठीक है किसी भी किसम का अपन को intimidate करते हैं, उन्हें terrorize करते हैं, ठीक है? और साथ में या civilians पे attack करते हैं, या किसी किसम की property को कोई नुकसान पहुँचा देते हैं, ठीक है? तो या वो नुकसान पहुँचाते हैं या उसकी धंकी देते हैं. तो क्या ये सब ये terrorist activities भी आ जाता है, terrorism की definition में आ जगता है अब हमारे पास आ जगता है कि कौन से action है जो वो लेते हैं ठीक है अब हमने पड़ा है कि terrorism means the use or threat of action ठीक है action by terrorist अब threat of action by terrorist अब actions कौन से है कि use or threat of action which involves the cause of death of any person के कोई भी ऐसा काम करते हैं कोई भी ऐसा force इस्तमाल करते हैं जिससे पता होता है या धमकी देते हैं कि हम इस बंदे की मौत इस बंदे को मार देंगे या उसे मार देते हैं ठीक है अपना मकसद लेने के लिए government इदारों को या public community को या किसी भी foreign government को या population को या किसी भी specific वे उसको उनको धमकाने के लिए अपना मकसद ह करते हैं किसी media person को वो पकड़ लेते हैं ठीक है उसके साथ वो किसी business community पे अटेक कर देते हैं स्वीलियन्स पे अटेक कर देते हैं तो वो मजबूर करते हैं government को कि जो भी उनका मकसद है उसको वो पूरा करें ठीक है तो वो मकसद जो उनके होते हैं आम तोर पर हम देखते है کہ وہ religious होते हैं ठीक है या फिर उनके humanitarian होते हैं कोई भी फिरकावरा आ एक्टिविटीई होती है या कोई नसली activities होती है या इसके इलावा और भी कुछ होते हैं कि वो अपने कोई ideas बगैरा होते हैं उनको fulfill करने के लिए वो ये सब करते हैं ठीक है अब कौन से action होते हैं जो terrorism में आ जाते हैं जब हम किसी बंदे की मौत कास करें ठीक है death कास करें या फिर दमकी दें के हम इस बंदे की death कास कर देंगे तो वो भी terrorism में आ जाता है किसी भी किसम का grievous violence करते हैं ठीक है किसी बंदे को उसको grievous wear किसम की आप bodily injury देते हैं उस बंदे को या उसकी property को ठीक है तो या फिर उसकी property को आप damage कर देते हैं ठीक है उसमें हमारे पास आ जाता है कि आप किसी भी government premises उसमें शामिल हो जाती है या गोई सरकारी तनसीबात official installations जो होती है सरकारी तनसीबात वो आ जाती है स्पून्स आ जाते हैं hospitals आ जाते हैं offices आ जाते हैं इसमें हमारे पास public और private property किसी भी किसम की आ जाती है तो including damaging a property, ransacking, looting और arson और by any other means उनको लूटना और उनको जलाओ गिराओ करना तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो करते हैं ये सब जो किया जाता है ये टेररिजम के जमरे में आ जाता है ठीक है अब next हमारे पास आ जाता है likely कोई भी ऐसा action करना या उसा action करने की धंकी देना likely to cause death और in danger a person life जिससे पता हो कि ये अगले बंदे की इससे अगले बंदे की मौत भी हो सकती है या उसकी जिन्दगी जो है वो खत्रे में पढ़ सकती है ठीक है अब इसमें हमारे पास ऐसा काम कर जो करेगा वो भी टेररिजम के जमरे में आ जाता है अब आगे क्या है कि किरनेपिंग करना किसी बंदे को किरनेप करना उसको एक जगा से दूसरी जगा ले जाना चाहे दुखे के जरीए ले जाना या use of force के जरीए या कंपेल करना उसे ठीक है और फिर कहना कि इसके बंदे में आप किरनेपिंग फॉर रैंजम के मुझे तावान दे दो और उस बंदे को ये भी टेररिजम के जमरे में आ जाता है फिर hostage टेकिंग होती है किसी को यरगमाल बना लेना जबरदस्ती अपना कोई मकसद लेने के लिए तो वो भी टे जाए ठीक है अच्छा नेक्स आ जाता है हमारे पास यूज आफ एक्स्पलोसिव तो कोई भी बंदा इस्तमाल करे यूज करे या थ्रेट आफ यूज करे इनको दमकी दे कि मैं इनको थ्रेट करे कि ये यूज आफ एक्स्पलोसिव के एक्स्पलोसिव को इस्तमाल करने की दमकी दे तो वो भी टेररिजम के जुम्रे में आ जाता है अब इसमें एक्स्पलोसिव में क्या आ जाता है दमाग का खेज मवाद है इसमें क्रीनेड आ जाते हैं रॉकेट लाउंचर्स आ जाते हैं ठीक है और उसके साथ हमारे पास आ जाते हैं क्या कहते हैं कोई भी बॉम या ऐसी exclusive चीज़ जो है वो आप नसब करते हैं आया आप उसका इस्तमाल करते हैं या नहीं करते हैं आप किसी property को damage करते हैं या किसी भी human को damage करते हैं तो वो सारे भी आपके terrorism के जुमरे में आ जाते हैं अब next क्या आ जाता है कि insight, hatred and contempt अब नफरत और तोहीन अमेजी की फिजा को हवा देना किसी भी religion के खिलाफ या सेक्टेरियां किसी फिर्के के खिलाफ या किसी भी नसल के खिलाफ और अवाम में एक हलचल सी पैदा कर देना ठीक है और उनके एक disturbance क्रियेट कर देना और violence क्रिये में आ जाता है नेक्स्ट है हमारे पास taking lie in own hands अब taking lie in own hands कैसे होता है कि अब कुछ बंदे हैं या बंदों का कुछ गुरूप परसंज हैं या गुरूप आफ परसंज हैं वो करनून को अपने हाथ में ले ले लेते हैं अपनी मर्जी से बंदों को गिरफतार कर रहे हैं अप आफ पैदा कर देते हैं पब्लिक में पब्लिक को दमकाते हैं डुराते हैं और यह सारे जो चीजें हैं यह भी टर्रिजम में आ जाती है ठीक है फिर आगे हमारे अपर्रा आ जाता है फाइरिंग और Forcible Takeover of religious places अब कोई भी मख़भी इंज्जिएस गार्ट हैं दीजिएस उसको टेक ओवर कर लेना यू उस पे फाइरिंग करना या किसी किसम का कोई पैनिक स्परेड कर देना तो ये भी टेरुरिजम की डैफिनेशन में आ जाता है ठीक है अब आगे क्या करते हैं कि सीरियस रिस्क टू पबलिक अब पबलिक को कोई पबलिक की सेफटी को कोई सीरियस खत्रा पैदा कर देना कि पबलिक को सेफटी को नुकसान पहुंचाना ठीक है या पबलिक को ड्राना उन्हें रोकना कोई उनकी डेली अक्टिविटीज में या कोई ऐसा लाफूल ट्रेड जो वो कर रहे हैं या की डेफिनिशन में आ जाता है ठीक है अब सीरियस आर्सन एंड बर्निंग ओफ वहिकल अब कोई बंदा जलाओ घिराओ करता है जैसे बस इसको आग लगा देते हैं टायरों को आग लगा देते हैं खड़ी गाड़ियों को पर आया वो प्राइवेट हैं पबलिक हैं उनको जा इसमें बत्ता कोरी आ जाता है किसी से आप जबरदस्ती पैसे ले रहे हो या आप उनसे बत्ता कोरी कर रहे हो आप आते हो आप आके अपनी रखम वसूर करते हो जबरदस्ती तो ये सब भी टर्रिजम की डेफिनिशन में आ जाता है सीरियस इंटर्फिरेंस और करते हो तो ये भी आपकी टेर्रिजम की डेफिनिशन में आ जाता है फिर वाइलेंस अगेंस्ट मेंबर्स और पुलीस और आम्ड फोर्सिस आप पुलीस और आम्ड फोर्सिस के खिलाफ किसी भी किसंगा कोई वाइलेंस करते हो यूज आप फोर्स करते हो उनके खिलाफ तो य आपके terrorism की definition में आ जाता है या आप किसी भी law enforcement agencies हैं और armed forces हैं पुलिस forces हैं उनके खिलाफ वोगों कोई काम कर रहे हैं तो उनके खिलाफ आप resistance पैदा करते हो और armed resistance पैदा करते हो मुसला होके less होके तो ये सारी भी आपके terrorism में आ जाती है या कोई भी ऐसाफ आईडियाज आपके हैं या आपके अकाइद हैं या आप खोई भी अपने नजरीये हैं आपके आप उनकी तबलीग करना चाथे हूँ उन्हें पहलाना चाथे हो तो आप उनकी अपने हिसाब से इंटर्प्रिटेशन कर रहे हो किसी एफ-फैम पे या किसी लाउड स्पीकर पे तो आप उसको गौर्मेंट के जो कंसर्ण डिपार्टमेंट्स हैं उनसे आप पर्मिशन लिए बगएर यह सब कर रहे हो तो यह सब भी टेर्रिजम की डेफिनिशन में आ जाता है अब कोई भी एक्ट आप करते हो जो के आपको पता है कि एक प्रोस्क्राइब्ड और्गिनाइजेशन है यह एक ममनुआ और्गिनाइजेशन है गौर्मेंट नहीं से प्रोस्क्राइब्ड करार दे दिया है और आप फिर भी कोई ऐसा एक्ट या एक्टिविटी करते हो और आ आप उनको benefit पहुंचाते हो तो वो भी आपकी terrorism की definition में आ जाता है अब हमारे पास आ जाता है कि guilty of terrorism कौन होगा a person who commits an offense under section 6 जो पीछे सारी actions बयान किये गए हैं और जो भी मकास्थ बयान किये गए हैं उनके तहट कोई भी बंदा कोई भी offense commit करता है जो सारे offenses हमने पीछे बयान किये हैं कोई offense commit करता है तो वो बंदा guilty होता है terrorism का अब terrorist कौन होता है an individual who has committed an offense of terrorism under this act act कौन सा है anti-terrorist act and is or has been concerned in commission, preparation, facilitation, funding, investigation of act of terrorism अब इसमें हमारे पास क्या जाता है कि terrorist कौन होता है कि एक बंदा जो के commit करता है एक काम और terrorism का कोई भी काम जो कि पीछे definition में आ गया है यानि वो किसी को किर्णैप कर रह है, किसी की मौत कास कर रह है और किसी को injury दे रहा है, gravy acide दे रहा है, property कर रह या जलाओ घराओ कर रहा है ठीक है, या किसी भी आप मजभी तनसीबात को नुकसान पहुँचा रह है ठीक है तो ये सारी जो हमने पीछे बियान किया है ऐसा कोई भी काम करता है तो वो बंदा टेर्रिस्ट होता है या फिर वो किसी भी प्रिपेरिशन में टेर्रिस्ट एक्टिविटी करनी है तो उसकी प्रिपेरिशन में हेल्प कर रहा है या उसे फसालिटेशन में कर रहा है य जो बंदा ये सारे काम करता है वो टेररिस्ट होता है ये आगे हम नेक्स्ट सेशन में इसकी हम पनिश्मेंट पढ़ लेंगे तो अब तक के लिए ये इतना ही है